संख्या का वर्गमूल भागफलविधी स्क्वार रूट आफ नमबर डिवीजन मेथड दोस्तूं, इस वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम भागफलविधी यानि डिवीजन मेथड से वर्गमूल ग्याद करना सीखेंगे हम जानती हैं कि किसी प्राकरत संख्या एक्स का वर्गमूल वह संख्या होती है जिसका वर्ग एक्स होता है किसी पूर्ण वर्ग संख्या के एक साथ दो वर्गमूल होती है रिनात्मक और धनात्मक जैसे 4 का वर्ग मूल 2 और रिन 2, 9 का वर्ग मूल 3 और रिन 3 होता है अब इन पूर्ण वर्ग संख्याओं को देखिए हम इन संख्याओं का वर्ग मूल अभाचे गुनन खंडन विधी या घटाने की संक्रिया विधी के दुवारा ग्यात कर सकती है यदि हम ऐसी बड़ी पूर्ण वर्ग संख्याओं का वर्ग मूल ग्यात करने के लिए भी इन दोनों विधीयों का प्रयोग करेंगे तो यहाँ कठिन होगा और इसमें ज्यादा समय भी लगेगा लेकिन इसे हम भागफल विधी दुवारा आसानी से हल कर सकती है जैसे संख्या 3481 को लेती है और इसका वर्ग मूल भागफल विधी से ज्याद करने का प्रयास करती है इस विधी का उपियोग हम विभिन चर्णों में करेंगे सबसे पहले इस तरह रेखाएं खीचेंगे यहाँ भाजय आएगा यहाँ भाजक और यहाँ भागफल इसके बाद हम दी गई संख्या के 21 स्थान युनित स्प्लेज से शुरू करते हुए बाई और अंकों के प्रतियेक युग्म पर एक एक बार लगाएंगे हमारे पास यहाँ चार अंक हैं इसलिए यहाँ दो युग्म बनाएंगे और दो बार ही लगेंगे जब कुल अंकों की संख्या सम होती है तो हम संख्याँ पर बार ऐसे ही लगाते हैं लेकिन यदि यहाँ अंकों की संख्या विशम होती जैसे इस संख्या में कुल अंकों की संख्या 5 है तो बाई और एक ही अंक पर बार लगेगा इस तरह अब हमें एक ऐसी प्राकृत संख्या ग्याद करनी है जिसका वर्ग सबसे बाई वाले बार के नीचे वाली संख्या यानि 34 के बराबर या उससे छोटा हो हम यह भी कह सकती हैं कि हमें वह पून वर्ग संख्या ग्याद करनी है जो 34 से छोटी या उसके बराबर हो हम चानते हैं कि संख्या 25 और 36 पून वर्ग संख्याएं है और संख्या 34 पच्चीस और 36 के बीच में आती है क्योंकि संख्या 25 वह सबसे बड़ी पून वर्ग संख्या है जो संख्या 34 से छोटी है इसलिए हम संख्या 25 को संख्या 34 के नीचे लिखेंगे यहां संख्या 34 पहला भाज्य डिविडेंड है 25 संख्या 5 का वर्ग है इसलिए हम 5 को भाजक डिवाइजर मानेंगे यहां भागफल कोशंट का पहला अंक भी 5 ही होगा क्योंकि 5 गुना 5 बराबर 25 होता है 6 फल ग्याद करने के लिए दोनों संख्याओं को घटा देंगे यहां 6 फल 9 प्राप्त होगा अब अगले युगम की संख्या को प्राप्त 6 फल के बाद लिखिए इससे हमें एक नई भाज्य संख्या मिलेगी 981 अब नई भाजक के इकाई के स्थान के लिए एक रिक्त स्थान छोड़िए और पुराने भाजक के इकाई स्थान के अंक को दो से गुना कीजिए इसके बाद प्राप्त गुननफल को रिक्तिस्थान के आगे इस प्रकार लिखिए इस रिक्तिस्थान को भरने के लिए हम वह सबसे बड़ा अंक ढूंडेंगे जो भागफल का नया अंक होगा और नई भाचक को भागफल के इस नई अंक से गुणा करने पर गुणनफल भाज़े से कम या बराबर प्राप्त हो अब विभिन्ने संख्याओं को रख कर इस संख्या को ढूंडिए हमें मिला 109 गुणा 9 बराबर 981 जो नई भाज़े संख्या के बराबर है अब प्राप्त संख्या 9 को भाज़क के रिक्त स्थान पर लिखिए क्योंकि 109 गुणा 9 बराबर 981 होता है इसलिए भागफल का नया अंक 9 होगा अब इसे नई भाज़े संख्या के नीचे लिखिए और दोनों संख्याओं का घटाव कर दीजिए यहां हमें शेश भल शुन्य प्राप्त हो रहा है क्योंकि यहां शेश भल शुन्य है और दी गई संख्या में कोई अंक शेश नहीं बचा है इसलिए यहां संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या है और यहां जो संख्या भागफल के स्थान पर है वह इस संख्या का वर्गमूल है इस प्रकार हमें संख्या 3481 का वर्गमूल मिला 69 जिसे हम इस प्रकार लिखेंगे वर्गमूल निकालने की इस विधी को भागफल विधी Division Method कहती है इसे दीर्ख विभाजन विधी Long Division Method भी कहा जाता है इस विधी से हमें किसी संख्या का धनात्मक वर्गमूल ग्यात होता है इस संख्या का धनात्मक वर्गमूल 69 है क्या आप इस संख्या का एक और वर्गमूल बता सकते हैं? यहां होगा रिन 69 क्योंकि रिन 69 का वर्ग भी 3481 होता है हमने देखा कि दी गई पूर्ण वर्ग संख्या में चार अंख हैं और इसके वर्ग मूल में दो अंख हैं क्या आप अंदाजा लगा सकती हैं कि इन पूर्ण वर्ग संख्याओं के वर्ग मूल में कितने अंख होंगे आप चाहें तो वीडियो को यहां रोग कर सवाल को हल कर सकती है अगर हमारे पास N अंकों का एक पूर्ण वर्ग है और N एक सम संख्या है तो इसके वर्ग मूल में N बटा दो अंक होंगे और अगर N विशम संख्या है तो इसके वर्ग मूल में N जमा एक बटा दो अंक होंगे जैसे इन संख्याओं को देखिए यहाँ अगर आप ध्यान से देखें तो आप आएंगे कि पूर्ण वर्ग संख्या की वर्ग मूल में अंकों की संख्या उसके अंकों पर लगे बार की कुल संख्या के बराबर है इस वीडियो में हमने भागभल विधी से वर्गमूल ग्याद करना दिखा और पूर्ण वर्ग संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या का अनुमान लगाना सीखा अगली वीडियो में हम इस से जुड़े कुछ उदारन देखेंगे धन्यवाद